देश में कोरोना मरीजों का आकड़ 83 लाग के पार हो गया है रहात की बात ये है कि इन में से 76 लाग 54 जार से जादा लोग ठीक हो चुके हैं जबकि 5 लाग 33 जार से जादा मरीजों का अभी भी इलाज चल रहा है वहीं आपको बता दें कि कोरोना के चलते देश में आप तक 1,23,650 संक्रमितों की मौत हो चुकी है देश में एक्टिव केसों में एक महीने में लगतार गिरा वटा रही है इस मामली में भारत अब दूसरे से तीसरे नमबर पर आ गया है यहां सिर्फ 4.34 प्रतिशत मरीजों क ही इलाज चल रहा है 26 प्रतिशत के साथ अमेरिका पहले नमबर पर और 11 प्रतिशत के साथ फ्रांस दूसरे नमबर पर है इटली और बेल्जियम भी टॉप 5 देशों में शामिल है दिली में कोरोनवाइरस के नए मामलों ने सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिये हैं पिछले 24 गंटे में यहां कोरोनवाइरस के कुल 6,725 नए मरीज मिले इससे पहले दिली में एक दिन पहले इतने केस नहीं मिले थे वही 24 गंटे में 48 मरीजों की मौत हुई है 30 अक्टूबर को सबसे ज़्यादा 5,891 मरीज सामने आये थे राजधानी में संक्रमितों का कुल आंकड़ा 4 लाख के पार हो गया है एक रिपोर्ट के मुताबिक करीब 46 फीजदी भारतियों ने कोरोना महामारी के दोरान घर चलानी के लिए एक करज लिया ज्यादतर करज परिवार के सदस्यों या दोस्तों से लिया गया ये जानकारी होम क्रेडिट इंडिया की ताजा रिपोर्ट से सामने आई है इसके लिए मुंबाई, दिल्ली, भोपाल और पठना सही देश के साथ शहरों में सर्वे किया गया 27 फीजदी ने किसी पुराने लोन की किसी चुकाने के लिए पैसे लिये तो वही 14 फीजदी लोगों ने नौकरी जाने के कारण करज लिया दुनिया में अब तक कोरोना के 4 करोड 68 लाग से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं इन में से 3 करोड 37 लाख से ज़्यादा मरीज ठीक हो चुके हैं तो वही 12 लाख 5194 लोगों की दुनिया भर में कोरोना की चलते मौत हो चुकी है अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन समेट दुनिया के कई देशों में कोरोना की दूसरी लहर कहर ढाराई है वहीं इरान कोरोना की तीसरी लहर से जूज रहा है